हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल रिद्धि सिंह में। जैसा कि हम सब जानते हैं कि दिवाली सीज़न चल रहा है, इसमें ढेर सारे फेस्टिवल पड़ रहे हैं, तो मीठा तो हर घर में बनता है। तो चलिए एक ऐसी मिठाई बनाते हैं जिसमें बहुत ही कम टाइम लगेगा और सिर्फ दो तीन चीज़ों से और bina gas जलाए। तो बताइए इतना ऑफ़र और कहाँ मिलेगा, यहाँ नहीं तो और कहीं नहीं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, प्लीज़ वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। सबसे पहले हमने लिया है यहाँ चना दाल। बेसन किससे बनता है? चना दाल से बनता है। तो हमने यहाँ रोस्टेड चना दाल लिया है, ये मार्केट में आपको ईजिली मिल जाएगा। तो हम एक मिक्सर जार लेंगे और इसे हम मिक्सर जार में डाल के जार का ढक्कन बंद करेंगे और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ हमने ग्राइंड कर लिया है, अब ये बन गया है बेसन। बेसन को एक बाउल में निकाल लेंगे। इसका फाइन पाउडर हमने बना लिया है, आप देख सकते हैं। तो इसे एक बड़ा सा बाउल में हम निकाल लेंगे। अब हम बेसन को रखेंगे साइड में और इसी ग्राइंडर जार में हम डालेंगे चीनी। चीनी को डाल के हम इसका फाइन पाउडर बना लेंगे। मैंने डेढ़ कटोरी चना लिया है और एक कटोरी चीनी। तो आप कोई भी घर में गिलास या कटोरी सेट कर लीजिए, उसी से पूरा मेजरमेंट कर लीजिए, आपका लड्डू बहुत ही अच्छा बनेगा। अब इसमें हम डालेंगे चार से पाँच इलायची। आपके पास नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं, बट डालेंगे तो टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। आप चीनी के साथ इसे भी पीस लीजिए। अगर आपके पास पाउडर है तो पाउडर डाल लीजिए। इलायची और चीनी को मैंने पीस लिया है, अब इसे हम डाल लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने कितना फाइन बनाया है। तो इसे हम डाल लेंगे मिक्सिंग बाउल में। ये मिठाई बहुत ही कम टाइम में बन जाता है, बिल्कुल हम लोग सोच नहीं सकते कि इतना कम टाइम में बन जाएगा। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये मिठाई कैसी लगी। अब इसमें हम डालेंगे Dry Fruits. Dry Fruits को आप चाहें तो थोड़ा भून के भी डाल सकते हैं, अगर नहीं भुनना है तो इसे भी डाल सकते हैं। अगर आपको भुनना है तो गैस को ऑन करें और कढ़ाई को रख दें गर्म होने के लिए। इसमें डालेंगे दो चम्मच घी। घी को डाल के घी गर्म होने देंगे। अब इसमें डालेंगे Dry Fruits. आपको जो भी Dry Fruits डालना हो ले लीजिए, पिस्ता, बादाम, काजू, जो भी डालना हो। इसे थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लीजिए। आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया। थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाए, अच्छे से ये भुन जाए, उसके बाद हम गैस को ऑफ कर देंगे और इसे किसी कटोरी या किसी भी चीज़ में निकाल के इसे कूट लें। अगर ये प्रोसेस आप नहीं करना चाहते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं, आप बिना ड्राई रोस्ट किए भी डाल सकते हैं। Dry Fruits को भी हम मिक्सिंग बाउल में डाल देंगे। इसे डाल के हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
इन सबको हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसके बाद हम डालेंगे गरम किया हुआ घी। आप यहाँ पर दूध भी ले सकते हैं, बट दूध डालने से ये ज़्यादा दिन तक नहीं स्टोर कर सकते। घी डालने से ये स्टोर कर सकते हैं, आप जितना दिन चाहें उतना दिन तक कर सकते हैं। घी को डाल के हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो हाथ से भी मिक्स कर सकते हैं। अगर आप दूध मिला रहे हैं तो दूध को गर्म करके उसे ठंडा कर लीजिए, उसके बाद इसमें मिलाइए। घी या दूध आप चाहें जो मिला रहे हो थोड़ा-थोड़ा करके ही मिलाएं, वरना ज़्यादा या कम हो जाएगा। तो आप हाथों की मदद से कर लीजिए या फिर स्पून से, आपको जैसा भी सही लगे। घी या दूध हमको तब तक मिलाना है जब तक ये अच्छी तरह से लड्डू ना बनने लगे। आप देख सकते हैं हमने अच्छी तरह से मिला लिया है। ये देखिए लड्डू मेरा बनने लगा है। अब हम इसमें से थोड़ा-थोड़ा लेके लड्डू बना लेंगे। लड्डू को बना के हम अलग प्लेट में रख लेंगे। आप चाहें तो लड्डू को थोड़ा छोटा या बड़ा बना सकते हैं, आपको जैसा भी शेप पसंद हो। इस लड्डू को बनाने के लिए हाथों पर हमें घी या तेल कुछ भी नहीं लगाना है। बस इसमें से मटेरियल लें हाथों पर और इसे गोलाई देते हुए बना लें। बनाकर इसे प्लेट में रख लें। आप देख सकते हैं मेरा लड्डू रेडी हो गया है। इसमें बहुत ही कम टाइम लगा है। इसे आप ज़रूर ट्राई करें, आपके बच्चों को आपको बहुत पसंद आएगी। आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें। आप इस लड्डू पे गार्निश के लिए काजू, बादाम, पिस्ता, आपको जो भी Dry Fruits पसंद हैं उसे आप चिपका सकते हैं। अगर आपको नहीं पसंद है तो ये प्रोसेस स्किप कर सकते हैं। जो भी चीज़ें आपको इसमें नहीं पसंद है वो चीज़ आप स्किप कर सकते हैं। अगर आपको Dry Fruits या फिर घी नहीं पसंद है या फिर इलायची नहीं पसंद है, जो भी चीज़ें नहीं पसंद है आप स्किप कर सकते हैं। जो भी चीज़ें पसंद है उसे आप डाल सकते हैं। ये लड्डू आपको बहुत पसंद आएगी, प्लीज़ आप ज़रूर ट्राई करें। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे मेरी वीडियो आपको सबसे पहले मिले। अगर मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हो, मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं ऐसे ही आसान और इजी तरीके से बनने वाली घरेलू रिलेटेड वीडियो लाती रहूँगी आपके लिए। तो वीडियो को सब्सक्राइब किए बिना ना जाए, प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। कमेंट ज़रूर करके बताएं वीडियो कैसी लगी। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में एक अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।